हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। आप देख रहे हैं today share और हम बात करेंगे टाटा स्टील लिमिटेड के बारे में। समझेंगे कि भाई बेसिकली क्या अपडेट है रिसेंट की, क्या वो बातें हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए और यहाँ पर स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे गिर रहा है, इसके पीछे के क्या रीज़न है, तो सबको डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे तक, ताकि अगर आप इस कंपनी के इन्वेस्टर हैं या आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आपको बड़े फ़ायदे हो सकें। यहाँ पर मैं सबसे पहले यही दिखाऊंगा कि बेसिकली ओवरऑल चल क्या रहा है कंपनी में। आप देख सकते हैं लगभग 1.18% का डाउनफॉल कंपनी ने इधर किया है और अगर आप आज का डेटा चेक करते हैं तो आपको नज़र आएगा कि जो वॉल्यूम है, जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, वो आज आप देखिए लगभग 3 करोड़ के आसपास का ही ट्रेड हुआ है। ओवरऑल उतना ही वॉल्यूम ट्रेड हुआ है जितना कल हुआ है। इस वजह से आज कोई खास ग्रोथ कंपनी ने नहीं दिखाई है। अब यहाँ पर हम समझते हैं कि बेसिकली एनएससी का डेटा क्या कहता है, उसके बाद चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे। मैं एनएससी के ऊपर हूँ और मैंने इधर टाटा स्टील का स्टॉक खोला हुआ है और मुझे बहुत क्लियर नज़र आ रहा है कि इस कंपनी में जो ट्रेड इन्फॉर्मेशन है वो दिखाती है जो सेल क्वांटिटी है लगभग 52 लाख की है और जो बाय क्वांटिटी है वो 30 लाख की है। यहाँ पर एक बात समझ में आती है कि जो टाटा स्टील कंपनी है इसके अंदर जो इन्वेस्टर्स थे वो अब सेल कर रहे हैं और 52 लाख स्टॉक्स को सेल करना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि खरीदने वाले नहीं हैं, खरीद भी रहे हैं और 30 लाख के आसपास की बाय क्वांटिटी भी लगी हुई है, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी आपको इधर सेल की देखने को मिलेगी। अब थोड़ा और समझते हैं, जैसे प्री ओपन मार्केट मैं आपके सामने ओपन कर देता हूँ। ये आप स्क्रीन पे देखेंगे तो आपको प्री ओपन मार्केट नज़र आएगी और अगर आप स्टॉक देखेंगे तो एक सौ अड़तालीस रुपये का है और अगर ये बढ़ता है तो हद से हद एक सौ साठ रुपये तक बढ़ सकता है। लेकिन एक सौ साठ रुपये जब ही जाएगा जब पहले एक बार स्टॉक एक सौ इक्यावन रुपये पे आए। अब एक सौ इक्यावन रुपये पे आने के लिए कंपनी को टाइम तो लगने वाला है क्योंकि अभी स्टॉक 148 पे है। यहाँ पर एक बात समझ में आ रही है कि स्टॉक 151 पे तो नहीं है, 148 पे है। इसका मतलब डाउन की तरफ जा रहा है और अगर डाउन की तरफ जा रहा है तो ये एक सौ पैंतीस रुपये तक नीचे गिर सकता है। तो ओवरऑल एक बात समझ में आ गई है कि स्टॉक में हमें डाउनफॉल नज़र आ रहा है। अगर आप हिस्टोरिकल डेटा देखते हैं तो इधर से भी हमें एक महीने का आइडिया लग जाता है। अगर सबसे लोएस्ट अभी तक स्टॉक गया है वो एक सौ सैंतालीस रुपये गया है, वो भी 11 सितंबर को। मतलब कि बहुत साफ है कि जो आपको एक सौ अड़तालीस रुपये का स्टॉक देखने को मिल रहा है, यानी कि स्टॉक अपने नियरेस्ट को ईजिली अचीव कर सकता है, यानी कि स्टॉक नीचे गिर सकता है। लेकिन अगर ये सबसे हाई जाएगा तो एक सौ तक जाएगा। 27 अगस्त को कंपनी एक सौ छप्पन रुपये तक गई थी। अब आपको क्या लगता है, क्या वाकई में स्टॉक बढ़ेगा या फिर नीचे गिरेगा, कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन जो डेटा है, जो अपडेट्स हैं, वो तो इस कंपनी में यही दिखा रहे हैं कि स्टॉक हमें नीचे की तरफ गिरता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर गाइस हाल ही में कंपनी ने एक बड़ी अपडेट जरूर दी है, ऐसी बात नहीं कि कोई न्यूज़ नहीं है, न्यूज़ कंपनी को लेकर अक्सर आती रहती हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो दो दिन पहले की एक काफ़ी बड़ी अपडेट है। एक बार इस अपडेट को समझ लेते हैं, फिर चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर कंपनी ने खुद बोला है, यानी कि टाटा स्टील ने अपने उड़ीसा में जो स्थित कंपनी का प्लांट है जिसका नाम कालिंगा नगर है, उसके कंपनी ने दो चरण में उसको पूरा करने का कारगर दिया है। इसमें कंपनी का कहना है कि हम जो अपना स्टील का प्रोडक्शन है बढ़ाने वाले हैं। कंपनी पहले कालिंगा नगर में लगभग तीन मिलियन टन प्रति वर्ष के दर से स्टील प्रोड्यूस करती थी। अब ये तीन मिलियन से बढ़कर आठ मिलियन टन रहने वाला है, जो कि काफ़ी बड़ी ग्रोथ है। इसके लिए कंपनी को काफ़ी बड़ा एक्सपेंशन करना होगा। अब देखते हैं कब कंपनी 30 लाख टन से अपने स्टील के उत्पादन को 80 लाख टन पर ले जा पाती है या फिर नहीं। यहाँ पर हमें यह भी समझना बहुत ज़रूरी है कि कंपनी ने हाल ही में ग्रोथ में ये बताया है कि उसने सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपए का निवेश किया है इस प्रोजेक्ट के अंदर और कंपनी ग्रीन स्टील के लिए भी बड़े काम कर रही है। तो गाइज़ ये अपडेट हमें कहीं ना कहीं दिखाती है कि टाटा स्टील में पॉजिटिविटी आने के हायर चांसेस हैं। अब देखते हैं कंपनी के इंपॉर्टेंट रेशोज और समझते हैं कि भाई बेसिकली इंपॉर्टेंट रेशोज किस तरह की डायरेक्शन टाटा स्टील में दिखा रही हैं। अभी तक हमने यही जाना है कि भाई टाटा स्टील में चल क्या रहा है, इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं और कंपनी को लेकर जो latest news है वो क्या है। कंपनी को लेकर latest news पॉजिटिव है। कंपनी के इंपॉर्टेंट रेशोज पे हम अब आएंगे और उससे पहले जो मैंने आपको बताया था कि भाई रिसेंट में कंपनी का स्टॉक प्राइस हमें नीचे गिरता हुआ नजर आ रहा है। इंपॉर्टेंट रेशोज पे आते हैं और सबसे पहले कंपनी का मार्केट कैप देखते हैं तो एक लाख पिचासी हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी है, यानी कि बड़े मार्केट कैप से हमें कंपनी देखने को नज़र आती है। अगर कंपनी का फ्री कैश फ्लो देखेंगे तो लगभग 2569 करोड़ है। कंपनी का फ्री कैश फ्लो पॉजिटिव है। पाँच साल की सेल ग्रोथ 7.77% है, कुछ खास नहीं है लेकिन हाँ कह सकते हैं आ, जीरो से तो अच्छी है। जिन कंपनी यानी जो स्टील सेक्टर है, स्टील सेक्टर में जो अदर कंपनीज हैं उनकी सेल ग्रोथ से तो हम कह सकते हैं कंपनी पॉजिटिव है। ओवरऑल हमने ये भी देखा है कुछ बड़े इन्वेस्टर्स का मानना है कि टाटा स्टील इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी। हो सकता है कि स्टील सेक्टर बढ़ जाए लेकिन टाटा स्टील की ग्रोथ बहुत स्लो बढ़ने वाली है। अब ये किस हद तक सही है किस हद तक नहीं वो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। कंपनी ग्रीन स्टील के ऊपर काम कर रही है, क्या ग्रीन स्टील का जो प्रोजेक्ट है कंपनी का या जो ग्रीन स्टील की इनोवेशन है वो कितनी सक्सेसफुल रहती है और इससे कितना फ़ायदा कंपनी को होगा ये भी हमें आगे ही देखने को मिलेगा।
लेकिन एक बात तय है कि अगर कंपनी ग्रीन स्टील प्रोजेक्ट अपना लेके आ पाती है, अपना जो इनोवेशन है ग्रीन स्टील का उसको लेके आ पाती है इंडिया में भी, तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ रहेगी टाटा स्टील के लिए। लेकिन अब देखते हैं कि भाई कंपनी इसकी अनाउंसमेंट कब करती है। फिलहाल अगर कंपनी का पीएनएल चेक करें तो हमें समझ में आता है कि कंपनी का पहले लॉस हुआ करता था, फिर कंपनी 63 करोड़ यानी 63,000 करोड़ के आसपास के ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे आई। अब कंपनी 23,000 करोड़ के ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे अटकी हुई है। हालांकि कंपनी ने बीच में काफ़ी बड़ा स्पाइक लेके आई थी, यानी काफ़ी बड़ी ग्रोथ लेके आई थी, लेकिन फिर से अब कंपनी अपने नॉर्मल पोजीशन पे कंसोलिडेट कर रही है। अगर हम डॉक्यूमेंट्स के अंदर चलें या हम इन्वेस्टर्स को देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं कंपनी का 33% है, प्रमोटर्स 33% ही इन्वेस्टेड है, एफ I I nineteen percent के आसपास इन्वेस्टेड है, म्यूचुअल फंड्स 23% के आसपास इन्वेस्टेड हैं, जो हमें क्लियरली इधर नज़र आता है। अब आप क्या सोचते हैं टाटा स्टील के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइए, आपकी क्या राय है वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है आपको, ना ही कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। अगर आप मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स के साथ ऐसे ही जुड़ा रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं गाइस किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.